नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिनव सिंह और आज आपके लिए मैं लाया हूं Railway में पूछे गए ऐसे प्रश्न जो संख्याओं पर आधारित होते हैं। जोड़ दिया, घटा दिया, ये बन गया, वो बन गया, ऐसा टाइप के प्रश्न एग्जाम में आपको कैसे हल करना वो मैं बताऊंगा। वैसे कैसे हल करते हो उससे मतलब नहीं, मतलब ये है कि एग्जाम अगर मान लो आप एग्जाम में बैठे हो, वहां पर कैसे आपको हल करना है ऐसे सवालों को। दो अंकों की एक संख्या है जिसका योग कह रहा है कि बारह है। यदि अंकों के स्थान आपस में परिवर्तित कर दिए जाएं तो प्राप्त संख्या मूल संख्या से अठारह ज़्यादा हो जाती है, मतलब बढ़ जाएगी। तो मूल संख्या क्या है? तो सीधा ऑप्शन पे चले जाना है, सीधा सीधा। मान लो उनतालीस होगा तो उनतालीस अगर स्थान बदल दोगे तो बन जाएगा तिरानवे। तो क्या तिरानवे इससे अठारह बदला? कह रहा है कि अठारह ज़्यादा हो जाएगा। अठारह ज़्यादा हुआ तो बहुत ज़्यादा हुआ, चालीस पचास ज़्यादा हो गया, ये गतम, ये नहीं होगा। चौरासी बन जाएगा अड़तालीस, तो क्या ये अठारह ज़्यादा है? नहीं ज़्यादा है, तो ये भी गलत। पचहत्तर क्या बन जाएगा? सत्तावन बन जाएगा। तो तो ये तो कम हो गया, कम तो बात ही नहीं हो रही यहाँ पे, तो ये भी खत्म। सत्तावन पचहत्तर बन जाएगा, क्या ये अठारह बढ़ा? तो भाई इसमें अठारह जोड़ दो, सत्तावन में अठारह जोड़ दो तो आठ सात पंद्रह, पाँच एक छः एक सात, पचहत्तर, सही तो बात है, बन गया। तो यही अपना उत्तर हो गया, है कि नहीं? ऐसे लगाना है बस, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। अगला देखो, दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है। इस संख्या का नौ गुना अंकों के उल्टे क्रम से प्राप्त संख्या से दो गुना है। संख्या ज्ञात करें, मतलब समझे, कह रहा है कि कोई दो संख्या है उसके अंकों का योग है नौ, तो नौ है तो नौ एक दस, ये तो होगा नहीं पहला, पहले ही, बाकी ये भी नहीं होगा, है ना, ये भी नहीं होगा, बचा सिर्फ अठारह, तो ये उत्तर हो गया। अब क्या करें, मजबूरी हमारे सामने, ये सेम क्वेश्चन आया हुआ है। अब इसको कैसे मिलाएंगे, ये जो बोल रहा है, कह रहा है दोस्तों इस संख्या का नौ गुना, तो अठारह नवा एक सौ बासठ होता है, है ना। नौ गुना अंकों के उल्टे क्रम से प्राप्त संख्या, मतलब इसका उल्टा कर दो तो इक्यासी हो जाएगा, तो इक्यासी का डबल है ये। कह रहा है कि प्राप्त संख्या से दो गुना, तो बात सही है, इक्यासी दूना एक सौ बासठ, बात सही है, है ना। आगे बढ़ जाते हैं। एक दो अंकों की संख्या के अंकों का योग ग्यारह है। यदि हम उसके अंकों को परस्पर बदल देते हैं तो बनी हुई नई संख्या मूल संख्या से पैंतालीस कम हो जाती है, मतलब कम हो जाएगी। तो बानवे को पलटेंगे तो बन जाएगा उनतीस, तो क्या ये पैंतालीस कम हुई? नहीं, पैंतालीस नहीं, ये गलत, बहुत ज़्यादा कम हुई है, और क्योंकि साठ लगभग कम हुआ है। छप्पन बन जाएगा पैंसठ ही तो ज़्यादा हो जाएगा, कम होने की बात कर रहा है तो ये वैसे गलत हो गया। पैंसठ बन जाएगा छप्पन, तो छप्पन और पैंसठ में नौ, सिर्फ नौ का डिफरेंस है, तो ये भी गलत हो जाएगा। पैंतालीस का डिफरेंस होना चाहिए दोस्तों, कह रहा है वो। तिरासी बन जाएगा अड़तीस, तो तिरासी बन जाएगा अड़तीस, अड़तीस में पैंतालीस जोड़ो क्या तिरासी आता है, तो आठ पाँच तेरह, चार तीन सात एक आठ, बात तो सही कह रहा है ये, तो यही उत्तर हो गया अपना, बात खत्म। अगला देखते हैं, दो अंकों की संख्या तथा अंकों के स्थान आपस में बदलने पर बनी नई संख्या का अंतर 45 है। ये एनटीपीसी का सब बता दे रहा हूं, एनटीपीसी वाले भी, जैसे group d NTPC या फिर जिस कोई भी एग्जाम सब में आता है ये। आप किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो तो ये मत सोचा करो किस एग्जाम का क्वेश्चन है, उठा के उसमें दे देंगे इसको, ठीक है। क्या बोला, अंकों का स्थान बदलने पर बनी नई संख्या का अंतर 45 है, मतलब अंतर 45 है, लेकिन बड़ी छोटी नहीं दिया है। आगे देखो, दोनों अंकों के बीच का अंतर ज्ञात करें। अच्छा, ये वाला प्रश्न है दोस्तों, ऐसे प्रश्न को हम ऑप्शन के साथ नहीं सॉल्व कर सकते हैं, इसको कैसे करेंगे ये समझो। देखो कह रहा है दो अंकों की संख्या तथा अंकों का स्थान आपस में बदलने पर बनी नई संख्या का अंतर 45 है। मतलब मान लो कोई संख्या है, x है y है डिजिट, लेकिन इसको संख्या के रूप में कैसे लिखते हैं पता है, दस एक्स प्लस वाई ऐसे लिखा जाता है। और इसको जब आपस में बदल देंगे, मतलब दस वाई प्लस एक्स लिख देंगे, तो इन दोनों का अंतर अंतर कर दो पहले, मतलब दस वाई प्लस एक्स, ये और ये, इसका अंतर क्या बोल रहा है कि 45 है, यही तो बोला, बनी नई संख्या का अंतर 45 है, दोनों बीच अंतर ज्ञात कर। देखो अब इसको जब घटाओगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा दस एक्स में एक्स घटाओगे तो नौ एक्स, यही तो हो जाएगा। देखो ये दस एक्स, भाई ये घटाना है तो टोटल घटाना ही पड़ेगा आपको, और ये माइनस दस वाई है, इसमें प्लस वाई मतलब माइनस नौ वाई बन जाएगा। अब समझे, बराबर पैंतालीस है। अब देखो टोटल में नौ से डिवाइड कर दो, नौ कट गया, नौ कट गया, नौ पचे पैंतालीस, पाँच हो गया, मतलब x माइनस वाई बराबर पाँच आ गया। तो यही तो उत्तर हो गया ना, वही तो पूछ रहा है दोनों अंकों के बीच का अंतर बताओ, x माइनस वाई पाँच, समझे कि नहीं। ये सवाल बहुत आता है, मतलब थोड़ा बदल देंगे, ऐसे कर देंगे, ये सवाल बहुत आता है, ऐसे ही लगाना इसको, ऐसे सवाल मिले आपको तो। अगला देखते हैं, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग ग्यारह है, यदि अंकों के स्थान आपस में बदल दिए जाएं तो संख्या तिरसठ कम हो जाती है। संख्या ज्ञात करें, कम हो जाती है तिरसठ, योग ग्यारह है, आठ तीन ग्यारह, नौ दो ग्यारह, नौ दो ग्यारह, आठ तीन, सब सही है ये।
तिरासी को अड़तीस लिख देंगे तो कितना कम होगा, तिरसठ की बात कर रहा है, तो क्या तिरसठ इसमें जोड़ोगे तिरासी होगा? तो आठ तीन ग्यारह, ये नहीं होगा, मतलब ये गलत है। बानवे उनतीस हो जाएगा, तो उनतीस में अगर तिरसठ जोड़ो क्या बानवे बन जाएगा? नौ तीन बारह, छः दो आठ एक नौ बन जाएगा। यही सब उत्तर हो गया आपका। ठीक है, बस समझे कि नहीं? आगे बढ़ते हैं। एक दो अंकों की संख्या के अंकों का योग तेरह है, यदि उन अंकों को आपस में बदल दिया जाता है तो संख्या सत्ताईस से घटती है, बदली हुई संख्या ज्ञात करें। इसमें बदली हुई संख्या ज्ञात पूछा था, इसमें संख्या ही पूछा था, नहीं गलती कर दो। बदली हुई संख्या भी आपको पूछेगा, ध्यान देना। बदली हुई संख्या मतलब पलटने के बाद। देखो योग तेरह है तो आठ पाँच तेरह सात छः तेरह है, तो मान लो सब लिखा ही है, तो उन अंकों को आपस में बदले तो सत्ताईस घटती है, सत्ताईस कम हो जाती है। मान लो, देखो ध्यान समझना, बदलने पर सत्ताईस कम हो जाती है, मतलब पूछ रहा है मूल संख्या नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है बदलने के बाद संख्या। तो बदलने के बाद जो संख्या आई होगी उसके पहले वाली संख्या से सत्ताईस कम होनी चाहिए। कह रहे हैं ना सत्ताईस घटती है, तो ये जो आए यहाँ पे जो हमको ढूंढना है वो कम होनी चाहिए। तो पचासी को पलटोगे तो बन जाएगा अट्ठावन, तो, तो यही कम हो गया, मूल संख्या ही कम हो गया, तो पहले ही गलत हो गया। ये बढ़नी चाहिए, जो हमारा आए बढ़ना चाहिए। देखो छिहत्तर को बदलेंगे तो सड़सठ बन जाएगा, ये एक बार चल जाएगा। तो देखना क्या सत्ताईस कम हुआ, सत्ताईस की बात कर रहा है, तो क्या ये सत्ताईस कम हुआ? तो नहीं, गलत, सत्ताईस नहीं बल्कि ये मुश्किल से नौ कम हुआ। सड़सठ को बदलेंगे तो बढ़ जाएगा, कितना, छिहत्तर बन जाएगा, तो ये पहले ही गलत हो गया दोस्तों। अट्ठावन बचा सिर्फ, अट्ठावन को करेंगे तो पचासी हो जाएगा। तो क्या ये अट्ठावन से सत्ताईस अधिक है? तो अट्ठावन में सत्ताईस जोड़ दो तो आठ सात पंद्रह, पाँच दो सात एक आठ, सही बात है, पचासी आ गया, मतलब यही उत्तर हो गया। मूल संख्या पूछता तो पचासी हो जाता, जैसे ही देखो मूल संख्या पूछता तो पचासी होता, लेकिन पूछा क्या है, पलटने के बाद जो संख्या बनी उसको पूछा, इसलिए अट्ठावन हो रहा है। बात समझे कि नहीं? ये भी बात आपको ध्यान में देना है। पूछा है ना कि बदली हुई संख्या ज्ञात कीजिए, तो इसमें पचासी भी हो रहा है, अट्ठावन भी हो रहा है, नहीं गलती कर दो। अगला देखते हैं, एक संख्या का वर्ग उसी संख्या के दोगुने से तीन अधिक है, वह संभावित संख्या क्या है? कह रहा है कि एक कोई संख्या है, जैसे मान लो एक है, उसका वर्ग जब करोगे कि दोगुने, वर्ग एक ही होगा भाई, गुणे दो कर दो, दो एक कम दो, दो हो जाएगा, से तीन अधिक है।
समझे कि नहीं? एक संख्या का वर्ग उसी संख्या के दोगुने से। अच्छा, जैसे एक है, एक का वर्ग गुणे दो होना चाहिए, एक तो नहीं होगा, एक नहीं होगा तो ये भी गलत, ये भी गलत, नहीं समझे? एक का वर्ग कर दो तो कितना आएगा, एक ही आएगा। कह रहा है कि किसी संख्या का वर्ग करने पर वही दोगुने से तीन अधिक है, इसका दोगुना दो हो जाएगा, तो ये अधिक है, ये तो कम ही है, तो ये गलत हो गया पहले ही, तो ये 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 दोनों गलत हो गया। लेकिन माइनस वन का वर्ग करोगे दोस्तों तो हो जाएगा वन, वन। मूल संख्या क्या है, माइनस वन है, तो माइनस वन में दो से गुणा करोगे तो माइनस टू हो जाएगा। देखो ये हो गया माइनस टू, माइनस टू में प्लस थ्री जोड़ो, कह रहा है ना तीन अधिक है, तो प्लस तीन जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। सही कह रहा हो, देखो दोनों बराबर हो जाएगा ये, समझे कि नहीं भाई। माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो वन आ जाएगा, तो वही तो कह रहा है किसी संख्या का वर्ग करने पर वह अपनी सं, मूल संख्या से दोगुना के तीन अधिक हो गया। तो भाई माइनस एक का दोगुना करोगे तो माइनस दो आ जाएगा, तीन अधिक है, तो बिल्कुल सही बात है, तीन अधिक है। देखो तो ये तो माइनस वन तो चल जाएगा, लेकिन क्या माइनस थ्री भी चलेगा? मेन मामला क्या है कि माइनस थ्री जो है इसका वर्ग बराबर क्या होना चाहिए, माइनस थ्री गुणे दो प्लस थ्री, ये दोनों बराबर होना चाहिए। जैसे अभी हमने इसका किया था, किसका, माइनस वन, नहीं कंफ्यूज कोई हो, माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन गुणे दो प्लस तीन होना चाहिए। तो भाई इसका दो का दो, ये हो गया माइनस दो प्लस तीन और ये एक हो गया, तो बराबर हो जाएगा दोनों, वो तो हो गया था। क्या ये भी होगा, तीन तीन नौ, तो ये हो जाएगा प्लस नौ बराबर तीन दूना छः माइनस छः प्लस तीन, तो ये हो जाएगा माइनस तीन बराबर नौ, तो नहीं होगा ना, बराबर हुआ नहीं हुआ, ये खत्म, तो ये भी खत्म, बचा यही, यही उत्तर हो जाएगा। कैसे, तीन का स्क्वायर कर लो, तीन स्क्वायर बराबर तीन गुणे दो प्लस तीन, यही तो कह रहा है दोगुना का तीन अधिक है, तो तीन तीन नौ हो जाएगा बराबर तीन दूना छः प्लस तीन, तो नौ बराबर नौ, देखो हो गया कि नहीं, तो यही उत्तर हो जाएगा आपका। तो ये ट्रिकी क्वेश्चन था ये भी, लेकिन बड़ा इजी था ये, अगर दिमाग थोड़ा बहुत तो माइंड लगाना ही पड़ेगा, है कि नहीं। ये आ गया बीच में, ये भी ले लिया मैंने। दो अंकों वाली संख्या के अंकों का योग नौ है, जब संख्या में सत्ताईस जोड़ा जाता है तो अंकों के स्थान आपस में बदल जाते हैं, संख्या ज्ञात करें, ये आपको बताना है, संख्या ही पूछा है, मूल संख्या, ठीक है। ये होमवर्क लिए मैं दे देता हूँ, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना आखिर इसका उत्तर क्या होगा, ठीक है दोस्तों। तो बस इस क्लास में इतना ही। जो लोग नए हो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटी दबा देना, बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना, मतलब ऑल पे भी प्रेस कर देना। बार बार मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि अभी यार ज़्यादा हो ही नहीं रहे हो आप लोग, थोड़ा सा सब्सक्राइब तो कर लिए, बहुत लोग पढ़ते नहीं हो, क्या बात है। एग्जाम अब डेट भी आ रहा है सब, ठीक है, पढ़ाई करो जम के, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।